नमस्ते दोस्तों, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग सभी को। दोस्तों, Tripura में सिचुएशन के बारे में आज डिस्कस करेंगे। मन कर रहा था मॉर्निंग सुबह सुबह उठ के कि कुछ अलग सा एक वीडियो बनाया जाए, तो आज सोच रहा था कि 10,323, 10,000 जो जॉब टीचर्स रिक्रूटमेंट हुआ था <clears throat> पिछले गवर्नमेंट के द्वारा, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। मैं ज़्यादा घुमा फिरा के बात नहीं करूँगा, सीधी बात करूँगा। 10,323 ये जो नौकरियाँ दिया गया है, ये लीगल है या इलीगल है? मेरा तीन सवाल होगा, सिर्फ तीन सवाल होगा। तीन सवाल में पहला सवाल ये है कि 10,323 का जो नौकरी दिया गया है ये लीगल या इलीगल। दूसरा है, अगर मछली वाला, मछली बेचने वाला या मछली वाला अगर ये जॉब करते हैं तो हर किसी के बच्चे को फ़ायदा होगा क्या? दूसरा सवाल। तीसरा सवाल है कि अगर इनको ही जॉब दिया जाए तो बाकी जो ग्रेजुएट किया हुआ है, tet कंप्लीट कर चुके हैं, इनका क्या होगा फिर? वही सवाल के साथ आज मैं आगे बढ़ने वाला हूँ। आप लोग भी अपना राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। दोस्तों, हम हर कोई चाहते हैं कि अपना बच्चे को अच्छे, अच्छे से अच्छे स्कूल में एडमिशन दिलवाए, लेकिन हो नहीं पाता फाइनेंशियल कंडीशन के वजह से। हर किसी का नहीं होता है, आपका नहीं होता है, मेरा नहीं होता है। हम लोग क्या करते हैं, गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन दिलाते हैं। ऐसे नॉर्मल सी Don Bosco school, Assam Rifle school, Holy Cross school, इस, इस सब, इन, इन सब स्कूल में हम लोग एडमिशन दिला नहीं सकते अपने बच्चे को अच्छे क्वालिफिकेशन के लिए। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, गवर्नमेंट जो इंग्लिश मीडियम स्कूल है उसमें एडमिशन दिलाते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट में पढ़ाई हो जाता है। तो मान लीजिए मैंने, आपने, सभी ने अपने बच्चे को गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन दिलाया। तो एडमिशन दिलाने के बाद क्या हुआ? एडमिशन दिलाने के बाद एक मछली बेचने वाला, मैं ये नहीं कहता हूँ 10,323 हर एक बंदे के पास क्वालिफिकेशन नहीं है, होता है जो जिनके पास क्वालिफिकेशन है वो ऑलरेडी tet क्लियर कर चुके हैं, उनका कोई डिफ़ॉल्ट भी नहीं है, वो आराम से पढ़ाई करके अपना tet क्लियर करके अभी लास्ट टाइम भी जॉब मिला है बहुत सारे को। फिर जे आर बी टी में भी बहुत सारे को जे आर बी टी में मिल गया।
ठीक है ना। तो बात टॉपिक उस उस पे आता है। मैंने अपने बच्चे को गवर्नमेंट स्कूल में दिया और आपने भी दिया, हर किसी ने दिया है। मैक्सिमम गवर्नमेंट स्कूल में ही पढ़ते हैं हमारे बच्चे। तो इसमें अगर मछली बेचने वाला, कूड़ा फेंकने वाला, इसके बाद वो मेल में काम करने वाला, दस दसवीं पास, आठवीं पास, बारहवीं पास, पहले से पहले के ज़माने में ये लोग अगर, इन लोगों को अगर जॉब मिलने लगे ना, तो पढ़ाई घंटा कुछ नहीं होता है। उनको ए बी सी डी तक पता नहीं होता ढंग से। भाई क्लियरली बता रहा हूँ, सबके लिए वीडियो नहीं है। मेरा पॉइंट, मेरा जस्ट एक ही पॉइंट है। पॉइंट क्या है कि ऐसे एड़े गेड़े लोग क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि वो लोग रैली कर रहे हैं इधर उधर इधर उधर, अपने को जॉब चाहिए, अपने को जॉब चाहिए। अरे ऐसे नहीं होता है। इनको ऐसे, इनको इसीलिए मैं बता रहा हूँ, ऐसे ही एड़े गेड़े को हम लोग नौकरी पे डाल देंगे। बहुत सपोर्ट करते हैं लोग, अरे ये हो गया वो हो गया, इनको जॉब से निकाल दिया गया। अरे निकालने का काम थोड़ी ना ठेका सरकार ने ले रखा है या हमने नहीं रखा है। निकालने का काम तो supreme court ने ले रखा है। आप लोग जाइए supreme court में, ऐसे आंदोलन करके क्या फ़ायदा होगा? घंटा कुछ फ़ायदा नहीं होगा। तो अपने बच्चे का फ्यूचर हम, अगर हम लोगों को सेटल करना है तो हम लोग किसको प्रेफर करेंगे, एक tet वाले को या फिर जो दसवीं पास होके पार्टी के थ्रू जॉब मिला है उनको प्रेफर करेंगे? तो ऑब्वियस सी बात है, tet जो क्लियर कर चुके हैं उनका वैल्यू ज़्यादा होगा, उनका नॉलेज ज़्यादा होगा, उनका पढ़ाने का ढंग अलग सा होगा, बच्चे को समझ में आएगा। जो मछली बेचने वाला है वो मछली काट काट के सिखाएगा क्या? अभी यूपी के Khan sir को देख लो, बिहार के, वो कैसे पढ़ाते हैं ढंग से। तो वो टाइप का क्वालिटी हर टीचर में नहीं नहीं है, लेकिन उस टाइप का क्वालिटी होना चाहिए कि बच्चे को हर चीज़ समझ में आ जाए। आप लोग सोचिएगा इसके बारे में। मैंने अपना राय व्यक्त किया है, अगर आप लोगों को भी लगता है ऐसा तो कमेंट में ज़रूर डालिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।